हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका study 1.2 में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि दूरी से संबंधित सवाल को कैसे सॉल्व करते हैं। तो वीडियो को ध्यान से और लास्ट तक देखना, आपको सारा चीज़ अच्छे से समझ आ जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर पहला सवाल है, एक कार 180 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलती है तो एक घंटा 35 मिनट में कितनी दूरी तय करेगी? दोस्तों, इसमें पूछा है कि एक कार 180 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलती है, मतलब वो एक घंटा में 180 किलोमीटर चलती है, तो एक घंटा 35 मिनट में कितनी दूरी तय करेगी? तो क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर एक घंटा में 180 किलोमीटर चलती है, ठीक है। पूछा एक घंटा 35 मिनट में, तो एक घंटा में 60 मिनट होता है, मतलब 60 मिनट में 180 किलोमीटर चलती है। तो एक मिनट में कितना चलेगी, 180 को 60 से भाग कर देंगे तो ये आ जाएगा 3 किलोमीटर। तो एक मिनट में 3 किलोमीटर चलती है। तो यहाँ पूछा कितना, 35 मिनट, तो 35 मिनट का निकाल लेंगे। क्या करेंगे, 35 को 3 से गुना कर देंगे, क्योंकि एक मिनट में 3 किलोमीटर चलती है तो 3 से गुना कर देंगे, तो 35 तिया 105 किलोमीटर, मतलब 35 मिनट में 105 किलोमीटर चलती है। इसमें पूछा है एक घंटा 35 मिनट में कितनी दूरी तय करेगी, तो एक घंटा में 180 किलोमीटर और 35 मिनट में 105 किलोमीटर। तो क्या करेंगे, 180 किलोमीटर को और 105 किलोमीटर को जोड़ देंगे, तो ये आ जाएगा 285 किलोमीटर। तो एक घंटा 35 मिनट में 285 किलोमीटर दूरी तय करेगी। I hope आपको समझ आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। धन्यवाद।